नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात करने जा रहे हैं, क्या सच में पीरियड्स के दौरान अचार छूने से हो जाता है खराब? दोस्तों, पीरियड्स एक नॉर्मल प्रोसेस है, लेकिन समाज ने इसे एक अलग रूप दिया है। इस दौरान महिलाओं के शरीर से गंदा खून निकलता है, जिसकी वजह से उन्हें कई नियमों का पालन करना पड़ता है। पहले के समय में महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान अलग रखा जाता था, उनसे किसी भी तरह का कोई काम नहीं करवाया जाता था। इसका कारण भेदभाव नहीं बल्कि उन्हें आराम देना था। लेकिन धीरे-धीरे लोगों ने इस बात का दूसरा मतलब निकाला और इसे भेदभाव के रूप में दुनिया के सामने पेश कर दिया। यह बात तो आपने भी ज़रूर सुनी होगी कि महिलाओं को पीरियड्स दौरान अचार नहीं छूना चाहिए, इससे अचार खराब हो जाता है। शायद आपकी माँ ने भी आपसे यही बात कही होगी, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि क्या सच में ऐसा होता है? प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। इस विषय पर चर्चा करने से पहले हम आपसे अनुरोध करते हैं कि आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर अवगत कराएँ कि आपका इस बारे में क्या विचार है, ताकि हम भी जान पाएँ कि हमारे जो अपने हैं उनके मन में किस तरह के विचार आते हैं इन सब चीज़ को लेकर। दोस्तों, इसलिए नहीं छूते अचार। पहले के समय पीरियड्स के दौरान साफ सफाई पर कम ध्यान दिया जाता था, क्योंकि उस समय महिलाएं कपड़े का इस्तेमाल करती थी जिसे स्वच्छ नहीं माना जाता था। आज हमारे पास ऐसी कई चीज़ें हैं जिनसे हम अपने आप को स्वच्छ रख सकते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, जिसके कारण इस समय अगर कोई महिला अचार छू लेती थी तो वह खराब हो जाता था। लेकिन इसका संबंध केवल स्वच्छता से था, अचार खराब होने का कोई दूसरा कारण नहीं। धीरे धीरे इस बात को गलत तरीके से लिया जाने लगा और फिर यह धारणा बनी कि पीरियड्स में महिलाओं को अचार नहीं छूना चाहिए। अस्वच्छता के कारण आज भी भारत के कई गांवों में महिलाओं को पीरियड्स होने पर रसोई घर में जाने नहीं दिया जाता। इसका कारण भेदभाव नहीं बल्कि स्वच्छता है। इन चार पाँच दिनों में शरीर से गंदा खून निकलता है, साथ ही गंदे खून से कई तरह के इन्फेक्शन हो सकते हैं। इस समय हाइजीन का ध्यान न रखने के कारण यह समस्या हो सकती है। यानी मान लें कि आपने पैड बदला है लेकिन इसके साथ हाथ नहीं धोए, फिर जब आप इन्हीं गंदे हाथों से अचार छुएंगी तो वह खराब हो सकता है। पीरियड्स में स्वच्छ रहने के तरीके। इस दौरान जब शरीर से गंदा खून रिलीज होता है तो यह वेजाइनल इन्फेक्शन का कारण बन सकता है। इसलिए आपको किसी भी तरह के इन्फेक्शन और बीमारी से बचने के लिए पैड या अन्य फेमिनाइन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना चाहिए। इससे गंदा ब्लड शरीर के अन्य जगहों पर नहीं लगता।
पीरियड्स के समय आपको रोज़ाना नहाना चाहिए। कोशिश करें कि दिन में करीब दो बार ज़रूर नहाएं। साथ ही आपको फ्लो के हिसाब से भी समय समय पर पैड बदलना चाहिए। हर छः घंटे में आप पैड को चेंज करें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आपको ख़ास तौर पर पीरियड्स के दौरान वेजाइना की अच्छे से सफाई करनी चाहिए। पैड के इस्तेमाल और फेंकने के बाद अपने हाथ ज़रूर धोएं। पीरियड से जुड़े मिथ्स। भारत में पीरियड्स के दौरान तुलसी का पौधा छूने से मना किया जाता है। कहा जाता है कि इस दौरान तुलसी का पौधा अगर वो औरत छूती है जो महीने से हो रही है तो वह पौधा सूख जाता है। इन दिनों महिलाओं को पूजा करने नहीं दिया जाता, साथ ही वह किसी मंदिर में नहीं जा सकती। ऐसा इसलिए क्योंकि इस दौरान उन्हें अशुद्ध माना जाता है। किचन में जाने से भी मनाही होती है। ऐसा माना जाता है कि खाना खराब हो जाता है। घर में अगर कोई शुभ कार्य होता है तो महिलाओं को उसका हिस्सा नहीं बनाया जाता है। उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमसे जुड़े रहें। इसी चीज़ का हम अनुरोध करते हैं। अगर आप जुड़ेंगे और हमें कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव बताएंगे तो उससे हमें प्रोत्साहन मिलेगा और हम आपके लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे।
वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।